आपने एक कहावत तो सुनी होगी, इधर गिरे तो कुआं, इधर गिरे तो खाई। नमस्कार, मैं शिवानी और आप देख रहे हैं Khabar Expert. अब आप ये सोच रहे होंगे कि ये बात मेरे ध्यान में कैसे आई, तो चलिएगा मैं आपको समझाने की कोशिश करती हूँ। भारत सरकार द्वारा जम्मू कश्मीर धारा 370 और 35 से खत्म होने के बाद जम्मू कश्मीर में अमन और शांति बनी रहती है, तो वहीं पाकिस्तान में शांति हो जाती है। इसकी गुहार Imran Khan चीन से करते हैं, तो चीन ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में इस मामले में बैठक करने की अपील की। वहीं चीन की अपील पर U.N.S.C. में क्लोज डोर मीटिंग हुई। आतंक को पनाह दे रहा कुख्यात पाकिस्तान और दूसरा धोखा देने में माहिर मुल्क जिसकी फितरत में ही बेईमानी है, यानी कि चीन, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद द्वारा दोनों को करारा जवाब मिलता है। आतंक के मसीहा पाकिस्तान के प्रधानमंत्री Imran Khan और उनकी गुहार में शामिल देश के लिए U.N.S.C. से दो टूक जवाब मिलते हैं। सुनिए U.N.S.C. की report।
In what and how the Security Council acts. And I therefore do not need to tell you that the Security Council is a very deliberative organization, institution. It works in a very considered manner. Its outcomes are provided to all of us through the President. So if national statements try to masquerade as the will of the international community, I thought I will come across to you too and explain our national position. And what is that? Our national position was and remains that matters related to Article 370 of the Indian Constitution are entirely an internal matter of India. These have no external ramifications. The recent decisions taken by the Government of India and our legislative bodies are intended to ensure that good governance is promoted, socio-economic development is enhanced for our people in Jammu and Kashmir and Ladakh. You are aware this morning that the Chief Secretary of the state of the Union Territory of Jammu and Kashmir announced a whole set of measures that the government is undertaking to move towards normalcy.
तिलमिलाए पाकिस्तान को जब कहीं भी पनाह नहीं मिलती तो पाकिस्तान के प्रधानमंत्री Imran Khan अपनी बात को Twitter के माध्यम से पूरे विश्व को समझाने की कोशिश करते हैं, जिन्होंने लिखा है कि जागो नहीं तो मोदी सरकार मुस्लिम नाम ही खत्म कर देगी। 18 अगस्त को उन्होंने अपने अकाउंट में लिखा है, संयुक्त राष्ट्र संघ की क्रूर और जातिवादी प्रवृत्तियों से अभिभूत मोदी सरकार के हाथों में परमाणु हथियारों की सुरक्षा और सुरक्षा के मुद्दों पर विचार करें, क्योंकि इस मामले का प्रभाव केवल क्षेत्र तक ही सीमित नहीं है, बल्कि पूरी दुनिया इससे प्रभावित है।
पहले से ही 4 मिलियन भारतीय मुसलमान हिरासत केंद्र और नागरिकता रद्द करने जैसे अत्याचारों के शिकार हैं। दुनिया को इस पर ध्यान देना चाहिए क्योंकि बोतल से क्या निकला है। और अगर अंतर्राष्ट्रीय समुदाय ने इसे नहीं रोका तो आरएसएस के गुंडों से नफरत और हत्याओं में रुझान होगा। मोदी सरकार हिंदू धर्म की तलाश में न केवल पाकिस्तान और भारत में रहने वाले अल्पसंख्यकों के लिए खतरा बन गई है, बल्कि इस तथ्य के कारण कि नेहरू और गांधी भारत के लिए खतरा बन गए हैं। नाजीवाद, नरसंहार और आरएसएस भाजपा के संस्थापकों के नरसंहार की विचारधारा के बीच की कड़ी को समझने के लिए है। अब बात यहीं खत्म नहीं होती। आतंक को पनाह और बढ़ावा दे रहे पाकिस्तान के प्रधानमंत्री Imran Khan की Twitter पर खिंचाई होना शुरू हो जाती है, जिसमें लोग लिखते हैं कि पाकिस्तान की फितरत में ही आतंकवाद है। वो कब चाहता है कि भारत में सबका साथ सबका विकास हो, बल्कि पाकिस्तान और चीन तो चाहता है कि भारत भी आतंकवाद का अड्डा बन जाए। जब से भारत सरकार ने जम्मू कश्मीर धारा 370 को ख़त्म किया है, तब से पाकिस्तान को आग में घी डालने जैसा प्रतीत हो रहा है, क्योंकि भारत के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने संदेश दे दिया है कि अब पाकिस्तान से बात जम्मू कश्मीर पर नहीं बल्कि पीओके पर होगी। इस संदेश को
कहते हैं पाकिस्तान के लोग, भारत और पाकिस्तान के बीच बात होनी चाहिए। किस बात पर बात होनी चाहिए? कौन सा मुद्दा है जिस पर बात होनी चाहिए? क्यों बात होनी चाहिए? बात यदि पाकिस्तान के साथ होगी तभी होगी जबकि जो आतंकवाद वो संरक्षण देने का काम, पैदा करने का काम पाकिस्तान अपनी धरती पर कर रहा है, जब तक उस आतंकवाद को समाप्त नहीं करता है तो पाकिस्तान से बातचीत करने का कोई कारण नहीं है मेरे बहनों भाई। और आगे भी जो बातचीत होगी, किस मुद्दे पर बातचीत होगी? अरे बात होगी अब तो पाक अधिकृत कश्मीर पर बात होगी बहनों भाई, और किसी मुद्दे पर बात नहीं होगी।
पर होगी। इस संदेश को सुनकर पाकिस्तान को यह डर सता रहा है, जैसे भारत सरकार ने 370 धारा को खत्म किया, वैसे रातों रात कहीं वो पीओके पर कब्जा न कर लें। खैर, ये तो थी Imran Khan की हकीकत। आगे की जानकारी हम आपको देते रहेंगे। जब तक आप हमें हमारे कमेंट बॉक्स में अपनी राय देना ना भूलें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। Khabar Expert, आपको आपके क्षेत्र की हर खबर देने वाली Website. Facebook और YouTube पर धमक जमाने के बाद अब बारी है Android App की। तो आप भी प्ले स्टोर पर जाइए और इंस्टॉल कीजिए Khabar Expert ऐप, जहां एक ही जगह मिलेगी आपको हर खबर समय पर। राजनेताओं के बोल बचन पर चलेगा पब्लिक का पंच। The Khabar Expert show में देश और दुनिया की हलचल और इनसे भी मिलिए मैं इंटरव्यू की बौछार और देश हित में ज्वलंत मुद्दों पर विशेषज्ञों के साथ आज का संवाद। अब हर खबर की वीडियो मिलेगी YouTube और Facebook से भी पहले। हर खबर की वीडियो के साथ मिलेगा नोटिफिकेशन। तो आज ही प्ले स्टोर पर जाइए और इंस्टॉल कीजिए Khabar Expert ऐप।